नमस्कार भाइयों, dadadolhadairyfarm परिवार में फिर से आपका स्वागत है। ये आपका dadadolhadairyfarm परिवार मेड़ा गांव, जिला व तहसील चरखी दादरी, हरियाणा में है। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, जय गौ माता, जय गोपाल। भाइयों, आज ये आपके सामने जो tharparkar, शुद्ध tharparkar नस्ल की जो गोमाता है, उसने एक सुंदर सी बेटी को जन्म दिया है। पूरी जानकारी मैं जरूर बताऊंगा गोमाता की। जो पहली बार वीडियो को देख रहे हैं हमारे साथी नए जुड़े हैं अपने इस परिवार से, वो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, बेल आइकन करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करें। भाइयों, ये गोमाता अस्सी इक्यावन नंबर टैग नंबर है इसका, और शुद्ध सौ परसेंट tharparkar है। इस गोमाता को हमने सीसीबीएफ फार्म से जो 23-24 नवंबर 2021 को जो नीलामी प्रक्रिया थी उसके दौरान प्राप्त किया था। और इसने जब हमने ऑक्शन में इसको गोमाता को प्राप्त किया तो ये गाभिन थी। एक ब्यात इसने जो एक बार इसने फार्म में बच्चा दिया सीसीबीएफ सूरतगढ़ में, दूसरी बार ये गोमाता गाभिन थी। जब ये फर्स्ट ब्यात में बच्चा दिया उस टाइम इसके अडर में इन्फेक्शन होने के कारण दो सर्जरी हुई और उस प्रॉब्लम से इसके दो टीथ्स ब्लाइंड हो गए। एक साइड अडर का हिस्सा बिल्कुल ब्लाइंड हो चुका था। फिर भी इस गोमाता ने 1700-1800 लीटर दूध फर्स्ट ब्यांत में दो थन में, मात्र दो थन में, फार्म में दो सर्जरी के उपरांत भी होने के बावजूद भी इसने वहां अपना रिकॉर्ड दर्ज कराया। ये खुद इकहत्तर चौवन जो सीसीबीएफ फार्म की जो शान थी उसकी बेटी है, और उस बुल को भी हमने प्राप्त किया था, लेकिन वो अब इस दुनिया में नहीं है, चला गया। एक मिसाल थी उस बुल की। सर्दी का थोड़ा मौसम होने के कारण हो सकता है आपको सुंदर वीडियो ना दिखाई दे। प्योर वाइट ये गोमाता है, थोड़ा मौसम भी क्लियर नहीं है।
और इसकी जो गाय है, इसकी माँ है, वो चार हजार प्लस मिल्क रिकॉर्ड की गौमाता है। हमने उसका जो है ना वहां पर अच्छी तरह से इसकी जांच परख की है, रिकॉर्ड भी देखा। तब जब हमने इसको प्राप्त किया तो ये प्रेग्नेंट थी। फरवरी में इसने हमारे को एक अनमोल रत्न नंदी के रूप में जो दिया, आपके सामने जो आप देख सकते हो, ये थोड़ा सा जब इस नंदी ने जन्म लिया और जो ये चार पांच महीने की मात्र इस नंदी को भी फोटो और वीडियो के दौरान आप देख सकते हो, इसका जो शानदार बेटा, हम ये कह सकते हैं कि ऐसा नंदी इतना ब्यूटी में शायद किसी ब्रीडर या संस्था में हो सकता है, शायद, शायद हो सकता है। और काफी अच्छी ब्रीडर भाई जो थे उन्होंने इसको लेने के लिए इच्छा जताई और अच्छी मूल्य भी देने का जो है ना प्रयास किया। मैं बताना चाहूंगा दो से तीन लाख रुपए तक भी हमें ऑफर मिल चुके थे इस नंदी महाराज के, लेकिन हमने अपने फार्म की शान, खुद ये बीस आठ सौ बयालीस का बेटा है, फार्म से ही ये गोमाता प्रेग्नेंट थी, उसके बावजूद यहां पर अच्छा दूध दिया। अब ये तीसरी बार आपके सामने बहत्तर सैंतीस ब्लड लाइन से प्रेग्नेंट हुई। आपके dadadolhadairyfarm में बहत्तर सैंतीस का जो भीम बुल है उससे प्रेग्नेंट हुई और अब इसने आज ही अपनी बेटी को जन्म दिया। इसके अडर की भी आप शानदार जो अडर क्वालिटी उसको देख सकते हो। ये होती है सौ परसेंट ब्रीडिंग की पहचान, क्योंकि इनका जो दूध रिकॉर्ड है अवश्य ये अच्छे रिकॉर्ड करती हैं, सुंदर बच्चे देती हैं। और जो आज इसने ये नन्ही परी जो के रूप में हमें गोमाता दी है, ये तो एक ऐसा अनमोल रत्न और एक इतनी शानदार नस्लों से निकल करके हमारे सामने जो है ना हमारे आपके अपने dadadolhadairyfarm के आंगन में मौजूद है। यानी कि इस नन्ही परी का नाना इकहत्तर चौवन और दादा बहत्तर सैंतीस। भाइयों एक देख सकते हो, नाना इकहत्तर चौवन, दादा बहत्तर सैंतीस, यानी कि एक टॉप ब्रीडिंग की जो बातें होती हैं, टॉप नस्ल की जो बातें होती हैं, मिल्क लाइन की भी और ब्यूटी की भी, प्योरिटी tharparkar की पहचान तो वो ऐसे प्राप्त होती है। ये गोमाताएं काफी भाइयों का जो मानना होता है कि जो है ना फार्म से दो थन बंद ब्लाइंड हो गए और हो गए, उन गौ माताओं क्या करेंगे? तो ये रिजल्ट आपके सामने है। हम धन्य हैं, तो ऐसे अनमोल रत्न इसने हमारे को जब दिए हैं यहाँ करके बाहर आकर के, तो भाइयों इससे ज्यादा और क्या उम्मीद की जाती है कि ऐसे ऐसे अनमोल रत्न जो बाहर आकर के फार्म से हमें प्राप्त होते हैं। और तीसरा जो है ना इसका ब्यात पीरियड जो चल रहा अभी स्टार्ट किया इसने, आगे और भी खासी उम्मीद करेंगे इस गौमाता से। टॉप से टॉप आपको पता है कि आपके अपने dadadolhadairyfarm में अन्य बाह्य संस्थानों से जो अच्छी अच्छी संस्था है सरकारी ब्रीडिंग की टॉप, जो इंडिया लेवल टॉप हम कह सकते हैं, उन बुलों का भी चयन किया है कि आज काफी भाई परिचित भी हैं, तो ऐसे ब्रीडिंग के ऊपर बढ़ा जा सकता है। तो वीडियो में दी हुई जानकारी कैसी लगी हमें अवश्य बताएं, और अगर कोई आपका सुझाव है तो वो भी हम तक आप साझा कर सकते हैं। निरंतर आगे भी प्रयास करेंगे, जब ये थोड़ी सी परी अच्छी तरह घूमेगी तो तब भी आपके जो खुले मौसम में भी दर्शन कराएंगे। और भाइयों किसी वीडियो के दौरान अगर आपको कोई हमसे गलती लगी हो तो और आपके दिल को ठेस पहुंची हो तो उसके लिए माफी चाहेंगे। धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद साथियों, धन्यवाद, धन्यवाद। जय गौ माता, जय गोपाल।